नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो। हम लोग एडुटेरिया के new book NCERT Aadhar series में दिया हुआ प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं और आज प्रैक्टिस सेट नंबर चौदह देखेंगे, जिसमें दिया हुआ सौ प्रश्नों को फुल डिटेल सॉल्यूशन भी करेंगे। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्नों का संग्रह है। आज के प्रैक्टिस सेट में विज्ञान विषय पर आधारित है। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि सही मिलान करें। तो आइए देखते हैं, सही मिलान करते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट जो होगा वो क्या हो जाएगा, तो वो ऊर्जा प्रदान करने वाला भोजन है। प्रोटीन जो हमारे पास है वो शरीर वर्धक भोजन है और विटामिन जो है वो क्या है, रोगों से रक्षा करता है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। सत्य कथन का चयन कीजिए, इसमें से सत्य कथन कौन सा है वो देखिए। रुक्षांश शरीर को कोई पोषक तत्व प्रदान नहीं करते हैं, बिल्कुल सही। रुक्षांश की पूर्ति मुख्यतः पादप उत्पादों से होता है, ये भी सही है। यह हमारे भोजन का आवश्यक अवयव नहीं है और ये जो है ये गलत है, भोजन का आवश्यक अवयव है। तो आंसर हो जाएगा कौन सा, ए हो जाएगा, एक और दो दोनों सही है, तीसरा जो है वो गलत है। हमारे खाने में रुक्षांश की पूर्ति मुख्यतः पादप उत्पादों से होती है। रुक्षांश के मुख्य स्रोत साबुत खाद्यान्न, दाल, आलू, ताजे फल और सब्जियां हैं। रुक्षांश हमारे शरीर को कोई पोषक प्रदान नहीं करते हैं, फिर भी यह हमारे भोजन का आवश्यक अवयव है और इसका आयतन बढ़ा देते हैं। रुक्षांश बिना पचे भोजन को बाहर निकालने में हमारे शरीर की सहायता करता है। अगला प्रश्न कथन और कारण का है। कथन है कि कांच, जल, वायु तथा सभी प्लास्टिक पारदर्शी पदार्थों का उदाहरण है, ये असत्य है। प्लास्टिक, सभी प्लास्टिक जो पारदर्शी पदार्थ का उदाहरण नहीं है। कारण में देखते हैं, ऐसे पदार्थ जिनसे आर पार वस्तुओं को देखा जा सकता है पारदर्शी कहते हैं, यह स्टेटमेंट सही है। तो आंसर हो जाएगा सी, कथन असत्य है परंतु कारण जो है वो सत्य है। निम्नलिखित में कौन सुमेलित है? एक तरफ विधि है, एक तरफ पदार्थों का पृथक्करण है। इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा बाष्पन, द्रव में घुले ठोस को अलग करना, बाष्पन, ये सही है। यानी जो हमारे पास जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, तो हो जाएगा बी, केवल दो सही। निस्तारण अनाज से भूसा को पृथक करना गलत है। निष्पावन रेत एवं जल के मिश्रण से जल को अलग करना ये भी गलत है। तो केवल बी सही है। तो क्या है कि निस्तारण रेत तथा जल के मिश्रण को जल को अलग करना होता है और निष्पावन जो है अनाज से भूसा को पृथक करना होता है। निम्न में से कौन सा तने का कार्य नहीं है? निम्न में से कौन सा तने का कार्य नहीं है? तना जल एवं खनिज लवणों को पत्तियों तक ले जाता है। भोजन तने से होकर पौधे के अन्य भागों में संग्रहित होता है। तना दो तरफा मार्ग की तरफ कार्य करता है। और इसका आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं। जड़ें मिट्टी से जल का अवशोषण जड़ें करती है तथा तना जल एवं खनिज को पत्ती एवं जड़ पौधे के अन्य भागों तक पहुंचाता है। पत्तियां भोजन इन्हें संश्लेषित करती है। यह भोजन तने से होकर पौधे के विभिन्न भागों में संग्रहित हो जाता है। इस प्रकार की कुछ जड़ें जैसे गाजर, मूली, शकरकंद, शलजम एवं टेपियोका आदि को हम क्या करते हैं, खाते हैं। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का जो है वो चयन कीजिए।
तो आइए देखते हैं, उपास्थितियों के कारण शरीर के किसी भी भाग को मोड़ अथवा घुमा सकते हैं, ये गलत है। शरीर में जहाँ पर दो हिस्से एक दूसरे से जुड़ते हैं उसे उपास्थि कहते हैं, ये गलत है। आंसर हो जाएगा ना तो एक और ना ही दो सही है। हम शरीर के विभिन्न भागों को उसी स्थान से मोड़ अथवा घुमा सकते हैं जहाँ पर दो हिस्से एक दूसरे से जुड़े हो। उदाहरण के लिए कोहनी, कंधा अथवा गर्दन, इन स्थानों को हम संधि कहते हैं। और कंकाल के कुछ अतिरिक्त अंग भी है जो हड्डियों जितने कठोर नहीं होते हैं, जिन्हें मोड़ा जा सकता है, उन्हें उपास्थि कहते हैं। सही मिलान करें, यहाँ पर सही मिलान करें तो कद्दू खलिका संधि जो है वो क्या है, तो सभी दिशाओं में होता है। धुराग्र संधि की अगर हम बात करें तो आगे पीछे एवं दाएं बाएं गति करता है। हिज संधि की अगर हम बात करते हैं तो ये एक दिशा में गति है। और अचल संधि जो है वो क्या है, ऊपरी जबड़ा एवं कपाल के मध्य संधि। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का जो है वो चयन कीजिए। पसलियां मेरुदंड से जुड़ी होती है, बिल्कुल सही है। बच के दोनों तरफ बारह जोड़ी पसलियां होती हैं, ये गलत है। शरीर के सभी अंग पसली पिंजर में सुरक्षित रहते हैं, ये गलत है। तो आंसर जो हो जाएगा बी, केवल एक सही है। पसलियां विशेष रूप से मुड़ी हुए वे बच के अस्थि एवं मेरुदंड से जुड़कर एक बक्से की रचना करते हैं। इस शंकुरूपी बक्से के पसली पिंजर कहते हैं। बच के दोनों तरफ बारह पसलियां होती है, न कि बारह जोड़ी पसलियां होती है। हमारे शरीर के कुछ महत्वपूर्ण अंग इसमें सुरक्षित रहते हैं। मेरुदंड अनेक छोटी छोटी अस्थियों से बना है जिसे कशेरुका कहते हैं। मेरुदंड तैंतीस कशेरुकाओं का बना होता है। केचुए के बारे में असत्य का चयन कीजिए। तो इसमें से असत्य कौन सा हो जाएगा? बी, इनमें अस्थियां भी पाई जाती है, ये असत्य है। केचुए में जो है अस्थियां नहीं पाई जाती है। ये अपने रास्ते में आने वाली मिट्टी को खाता है, बिल्कुल सही। पेशियां शरीर के घटने बढ़ने में सहायता करती है, बिल्कुल सही। शरीर में चिकने पदार्थ चलने में सहायक होते हैं, ये भी सही है। घोंघा के बाह्य कंकाल पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। तो इसे कवच कहते हैं, सही है। यह अस्थियों का बना होता है, गलत है। यह चलने में सहायता करता है, ये गलत है। आंसर हो जाएगा ए, केवल एक। अगला प्रश्न है, पक्षियों का शरीर जो है वो उड़ने हेतु अनुकूल होता है क्योंकि? इसका सही जवाब जो हो जाएगा अस्थियों में वायु प्रकोष्ठ होते हैं, बिल्कुल सही। अस्थियां हल्की परंतु मुलायम होती है, गलत है। अग्रपाद रूपांतरित होकर पंख बनाते हैं, ये भी सही है। तो आंसर हो जाएगा ए, एक और तीन। मछली के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन बताइए। इसका कंकाल दृढ़ अस्थियों से ढका रहता है, ये गलत है। पंख तैरते समय संतुलन बनाए रखता है, सही है। मछली के पंख दिशा निर्धारण में भी सहायता करता है, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा दो और तीन दोनों सही है। ऊँट के विषय में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कि कौन सा जो है कथन असत्य है।
लंबे पैर इन्हें रेत की गर्मी से दूर रखते हैं, बिल्कुल सही है। मूत्रोत्सर्जन की मात्रा बहुत कम होती है, ये भी सही है। इन्हें पसीना भी नहीं आता, ये भी सही है। तीनों सही है। असत्य पूछ रहा है तो कोई नहीं, ऑप्शन डी हो जाएगा। कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन के बारे में बताइए। स्क्विड एवं ऑक्टोपस छिछले पानी वाले जीव हैं, सही है। डॉल्फिन एवं व्हेल लंबे समय तक बिना श्वास के रह सकती है, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा कौन सा? तो सी, एक और दो दोनों जो है वो सही है। जलीय पौधे के विषय में असत्य कथन का चयन कीजिए। असत्य कथन का जो है हमें चयन करना है। तना छोटा, हल्का एवं खोखला होता है, तो ये जो है वो असत्य है। जड़ें आकार में बहुत छोटी होती है, सही है। सभी जलीय पौधों के फूल एवं पत्तियां जल के अंदर प्लवन करते हैं, ये गलत है। आंसर हो जाएगा डी, एक और तीन जो है वो क्या है, असत्य है। जलीय पौधे में जड़ें आकार में बहुत छोटी होती है। इन पौधों को तना लंबा, खोखला और हल्का होता है। तना जो होता है वो लंबा, खोखला और हल्का होता है। यहाँ पर दिया हुआ छोटा, हल्का और खोखला होता है। तना जल की सतह तक वृद्धि करता है, जबकि पत्तियां एवं फूल जल की सतह पर प्लवन करते रहते हैं। कुछ जलीय पौधे जल में पूर्ण रूपेण डूबे रहते हैं। ऐसे पौधों के सभी भाग जल में वृद्धि करते हैं। इनमें से कुछ पौधों की पत्तियां सक्रिय एवं पतले रिबन की तरह होती है। यह बहते जल में सरलता से मुड़ जाती है। अगला है, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित जो है वो नहीं है। तो मछली श्वसन लेता है क्लोम से, सही है। केचुआ फेफड़े से, यह गलत है। पौधे सूक्ष्म रंध्र से, यह सही है। आंसर हो जाएगा बी, केवल दो। केचुआ जो है वो कहाँ से श्वास लेता है? तो त्वचा से सांस लेता है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन को चयन कीजिए। लोलक की गति वर्तुल गति का उदाहरण है, तो ये जो है वह सत्य है। पंखों की, पंखे की पंखुड़ियां की गति आवर्ती का उदाहरण है, ये सही है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केवल एक जो है वो असत्य है। सिलाई मशीन की सुई की गति होती है, आंसर हो जाएगा सी, आवर्ती गति होती है। कौन सी गति है? आवर्ती गति होती है। किसी वस्तु की छाया देखने के संदर्भ में निम्न में पर विचार कीजिए और कौन सा कथन जो है वो असत्य है, ये देखिए कौन सा कथन। एक प्रकाश स्रोत आवश्यक है, बिल्कुल सही। प्रकाश के पथ में कोई पारदर्शी वस्तु चाहिए, गलत। छाया केवल पर्दे पर दिखाई दे सकती है, ये सही है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन कौन सा, तो हो जाएगा ऑप्शन सी, केवल सेकेंड जो है वो असत्य है, बाकी दोनों जो है वो सत्य है। पेरिस्कोप के विषय में निम्न पर विचार कीजिए और सत्य कथन का जो है हमें चयन करना है। यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पे कार्य करता है, तो ये हमारा जो है वो गलत है। इससे किसी अवरोध के दूसरी ओर भी देखा जा सकता है, इससे किसी अवरोध के दूसरी ओर भी देखा जा सकता है, ये सही है। आंसर जो हो जाएगा बी, केवल दो सही है। पेरिस्कोप, इसमें भी प्रकाश के परावर्तन का उपयोग होता है तथा इससे किसी अवरोध के दूसरी ओर भी देख सकते हैं।
किसी विद्युत परिपथ में धारा की दिशा होती है, तो आइए देखते हैं। विद्युत सेल के धनात्मक टर्मिनल से ऋणात्मक टर्मिनल की ओर होता है। विद्युत सेल में धनात्मक टर्मिनल से ऋणात्मक टर्मिनल की ओर होता है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एक ऐसी सरल युक्ति जो परिपथ को जोड़ अथवा तोड़ सकती है वो क्या है? आंसर हो जाएगा बी, उसे स्विच कहते हैं। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन के बारे में बताइए। स्वतंत्र रूप से लटके चुंबक की दिशा केवल उत्तर की ओर होता है, गलत है। सभी चुंबकों के दो ध्रुव होते हैं, चाहे उनका आकार कैसा भी हो, बिल्कुल सही है। विरामावस्था में कंपास की सुई सदैव उत्तर दक्षिण दिशा में निर्देशित करती है, यह भी सही है। आंसर हो जाएगा सी, दो और तीन जो है वो सही है। अगला है, चुंबक अपना चुंबक खो सकता है यदि चुंबक को क्या करना होगा, तो इसमें से कौन सा जो है वो असत्य कथन है उसे करना है। हथौड़े से पीटा जाए तो खो जाएगा, ऊंचाई से गिरा जाए तो भी है, गर्म करने पर भी हो जाएगा। तो आंसर होगा उपयुक्त में से कोई नहीं, असत्य है, सभी सत्य है। केचुए एक विशेष समय पर ही जमीन से बाहर आते हैं, क्यों? इसका सही आंसर हो जाएगा सी, भारी वर्षा के कारण। सही मिलान करें ऑक्सीजन, तो ये हो जाएगा क्या है, तो पौधे में श्वसन हेतु। नाइट्रोजन की बात करते हैं तो पौधे में पौधे मृदा की उर्वरता बढ़ाने में। कार्बन डाइऑक्साइड आवश्यक है किसके लिए, तो ये हो जाएगा बंद कमरे में घुटन का अनुभव करेगा। कार्बन डाइऑक्साइड आवश्यक जो है। जलवाष्प सहायक होगा क्या करने के लिए, तो जल चक्र हेतु आवश्यक है। तो सही जवाब जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, तो वो हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है, कवकों के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। इनकी वृद्धि हेतु वर्षा ऋतु सबसे उपयुक्त है, सही है। ये उन स्थानों पर उगते हैं जो नम और आर्द्र हो, ये गलत है। तो आंसर हो जाएगा ए, केवल एक है। घटपर्णी पादप उदाहरण है, तो स्वपोषण एवं विषम पोषण दोनों का उदाहरण है। सही मिलान कीजिए, जोंक जो है वो क्या है, सही मिलान करते हैं तो इसमें से क्या होगा, तो उनतीस नंबर की बात है, तो जोंक जो है परजीवी है, सही है। सनड्यू कीटभक्षी है, ये भी सही है। कवक मृतजीवी है, ये भी सही है। और राइजोबियम सहजीवी संबंध है, ये भी। तो उपयुक्त में से जो है वो सभी हो जाएगा। घटपर्णी के निम्नलिखित में कौन सा एक भाग घट के रूप में रूपांतरित होता है, और इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन कौन सा, बी, पत्ती। पाचन के संबंध में निम्न में कौन सा क्रम जो है वो सही है पाचन के संबंध में, तो पहले मुख गुहिका, फिर ग्रसिका, फिर अमाशय, फिर क्षुद्रांत, फिर बृहदांत। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन आहार नाल का भाग नहीं है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अग्न्याशय जो है वो आहार नाल के नहीं है। मुख गुहिका, गुदा और आमाशय जो है ये सब आहार नाल का भाग है। छोटी आंत जिसे क्षुद्रांत कहते हैं, बृहदांत मतलब बड़ी आंत जो मलाशय से जुड़ी होती है, और मलद्वार अथवा ये सब जो है आहार नाल है। सूची एक और सूची दो को सुमेलित करना है। आइए सुमेलित करते हैं कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, तो आंसर हो जाएगा कौन सा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो हो जाएगा वो हो जाएगा जीवाणुओं का विनाश। श्लेष्म जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, करता है आमाशय के आंतरिक स्तर की सुरक्षा। जठर रस की अगर हम बात करते हैं तो यह है प्रोटीन का विघटन, और पीत रस जो है वसा पाचन में उपयोगी। और इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। दीर्घ रोम के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन के बारे में बताइए। तो यह बृहदांत की आंतरिक भित्ति पर होती है, यह गलत है। यह भोजन अवशोषण हेतु तल क्षेत्र बढ़ा देते हैं, सही है। इसमें सूक्ष्म रुधिर वाहिकाओं का जाल फैला रहता है, यह भी सही है। तो दीर्घ रोम के संदर्भ में कौन सा कथन जो है असत्य है, तो केवल एक है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। तो आइए देखते हैं सत्य कथन। मंड का पाचन मुख में ही प्रारंभ हो जाता है, बिल्कुल सही। प्रोटीन का पाचन आमाशय में प्रारंभ होता है, ये भी सही। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और दो। अमीबा का भोज का भोजन का पाचन कहाँ होता है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, खाद्य रिक्तिका में। डॉक्टरी थर्मामीटर में विभंग यानी किंग का क्या लाभ है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन यह, यह पारे के तल को अपने आप नीचे गिरने से जो है वो रोकता है। निम्न में से कौन सही सुमेलित है, निम्न में से कौन जो है वो सही सुमेलित है। चालक वायु एवं जल में ऊष्मा स्थानांतरण गलत है। संवहन ठोसों में ऊष्मा स्थानांतरण गलत है। विकिरण ऊष्मा स्थानांतरण हेतु माध्यम की आवश्यकता नहीं है, बिल्कुल सही है। आंसर हो जाएगा सी, केवल थर्ड है। चालन वह प्रक्रम जिसमें ऊष्मा किसी वस्तु को गर्म सिरे से ठंडे सिरे की ओर स्थानांतरित होती है, चालक कहलाता है। ठोसों में ऊष्मा प्रायः चालन के प्रक्रम द्वारा स्थानांतरित होता है। संवहन जल तथा वायु में ऊष्मा का स्थानांतरण को कहते हैं। सर्दियों में ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखते हैं, क्यों? सही जवाब हो जाएगा ऊन ऊष्मारोधी है, बिल्कुल सही। इसके रेशों के बीच वायु फंसी रहती है, यह भी सही है। आंसर हो जाएगा सी। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और असत्य कथन का जो है वो क्या कीजिए, चयन कीजिए। असत्य कथन कर रहा है वो ध्यान दीजिएगा, हाँ सत्य और असत्य में ये ध्यान देना होगा। दही, नींबू का रस एवं सिरके का स्वाद खट्टा होता है, बिल्कुल सही। बेकिंग सोडा खाने का सोडा की प्रकृति अम्लीय होती है, ये गलत है। एसिड शब्द की उत्पत्ति ग्रीक शब्द एसिड से हुआ, ये भी गलत है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन कौन सा असत्य है, तो बी, दो और तीन जो है वो असत्य है। खाने का सोडा इसका स्वाद खट्टा नहीं है, इसका मतलब इसका कोई अम्ल नहीं है, इसका स्वाद कड़वा है। समानता ऐसे पदार्थ जिनका स्वाद कड़वा होता है और जो स्पर्श करने पर साबुन जैसा लगता है क्षारक कहलाते हैं। इन पदार्थों की जो प्रकृति है वो क्षारकीय होती है। और ऐसे पदार्थों को रासायनिक प्रकृति अम्लीय होती है एसिड का। एसिड शब्द की उत्पत्ति जो है वो लैटिन शब्द एसियर से हुई है, जिसका अर्थ है खट्टर। लैटिन शब्द ना कि ग्रीक शब्द।
अगला है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित है? सूचक अम्लीय विलयन में रंग, आंसर हो जाएगा कौन सा? तो गुड़हल की पंखुड़ी मेजेंडा बिल्कुल सही, लिटमस पेपर लाल ये भी सही, फिनोफ्थलीन रंगहीन ये भी सही। आंसर होगा डी, एक दो और तीन सही है। उदासीनीकरण अभिक्रिया के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का जो है वो हमें सही कीजिए। तो आइए देखते हैं सत्य कथन कौन है। इस अभिक्रिया में सदैव ऊष्मा निर्मुक्त होती है, बिल्कुल सही। इसमें निर्मित नए पदार्थ की प्रकृति उदासीन होती है, गलत है। इस अभिक्रिया में लवण एवं जल निर्मित होते हैं, ये भी सही। आंसर हो जाएगा पहला और तीसरा ऑप्शन सी है। मृदा की अत्यधिक अम्लता का निवारण किया जाता है और इसका सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक से। कौन होगा? रासायनिक उर्वरक को अधिक उपयोग मृदा को अम्लीय बना देता है। यदि मृदा अत्यधिक अम्लीय अथवा अत्यधिक क्षारीय हो तो पादपों की वृद्धि अच्छी नहीं होती। जब मृदा अत्यधिक अम्लीय होती है तो उसे बिना बूझा हुआ चूना अथवा बुझा हुआ चूना जैसे क्षारकों से उपचारित किया जाता है। यदि मृदा क्षारीय है तो इसमें जैव पदार्थ मिलाए जाते हैं। जैव पदार्थ यानी कंपोस्ट खाद मृदा में अम्ल निर्मुक्त करते हैं जो उसकी क्षारकीय प्रकृति को उदासीन कर देते हैं। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो चींटी का डंक मेलामाइन ये सुमेलित नहीं है। अम्लता मिल्क और मैग्नीशियम बिल्कुल है, अम्लता जो है वो मिल्क का मैग्नीशियम है। अम्लीय मृदा कैल्शियम ऑक्साइड ये भी सही है। क्षारीय मृदा जो है वो जैव पदार्थ ये सही है। तो आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। जब चींटी काटती है तो त्वचा में अम्लीय द्रव डाल देते हैं। डंक के प्रभाव को नमीयुक्त खाने का सोडा, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट अथवा कैलेमाइन विलयन मिलाकर उदासीन किया जा सकता है, जिसमें जिंक कार्बोनेट होता है। उपचार के लिए मेलामाइन नहीं, क्या है, खाने का सोडा लगाया जाता है। चूने का पानी दूधिया हो जाता है यदि इसमें प्रवाहित की जाए, क्या किया जाए? तो आंसर हो जाएगा बी, कार्बन डाइऑक्साइड। निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, मोम का पिघलना जो है वो रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है। भोजन का पाचन, फलों का पकना, अंगूरों का किण्वन, ये सभी सब है रासायनिक परिवर्तन। कथनों में असत्य कथन का चयन करना, इसमें से असत्य कथन कौन सा है? तो जंग से रोकथाम है तो लोहे को जल एवं ऑक्सीजन दोनों से बचाकर रखना अनिवार्य नहीं है, तो ये जो है वो असत्य है। आंसर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न है, ईस्ट के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य असत्य कथन का चयन कीजिए। असत्य कथन का, यह वायवीय श्वसन करता है, यह गलत है। यह श्वसन के दौरान ऑक्सीजन एवं जल का निर्माण करता है, गलत है। इनका उपयोग शराब बनाने में किया जाता है, यह सही है। तो आंसर हो जाएगा सी। यीस्ट जैसे अनेक जीव वायु की अनुपस्थिति में जीवित रह सकते हैं। ऐसे जीव अवायवीय श्वसन के द्वारा ऊर्जा प्राप्त करते हैं, इन्हें अवायवीय जीव कहते हैं। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ग्लूकोज, अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड में विखंडित हो जाता है। अगला प्रश्न है कि अत्यधिक व्यायाम करने के बाद पेशियों में ऐंठन होती है, क्यों? अत्यधिक व्यायाम करने के, तो इसका जो है असत्य कथन का चयन करें।
पेशियों का वायवीय श्वसन के कारण ये गलत है। लैक्टिक अम्ल संचयन के कारण ये सही है। ऑक्सीजन की आपूर्ति बढ़ जाने के कारण ये गलत है। सही जो होगा वो कौन सा आंसर है? तो सी एक और थर्ड जो है वो असत्य कथन है। अंत श्वसित वायु में ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड का प्रतिशत होता है। आंसर हो जाएगा क्रमशः इक्कीस परसेंट और जीरो दशमलव जीरो फोर परसेंट होता है। इक्कीस परसेंट जो है वो क्या करता है? ऑक्सीजन लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव जीरो फोर परसेंट। जब ये अंदर जाने के बाद निकलता है बाहर तो सोलह दशमलव चार परसेंट जो है वो ऑक्सीजन निकलता है और चार दशमलव चार परसेंट जो है वो सी ओ टू निकलता है फेफड़े के बाद। पादपों में श्वसन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। ये वायु में ऑक्सीजन अवशोषित करते हैं, सही है। ये कार्बन डाइऑक्साइड निर्मुक्त होते हैं, सही है। पादपों में ग्लूकोज का विखंडन कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल में होता है, ये सही है। तो आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त में से सभी। अगला प्रश्न है, हीमोग्लोबिन के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। तो आइए देखते हैं। यह रक्त को लाल रंग प्रदान करता है, बिल्कुल सही। यह श्वेत रक्त कोशिकाओं में पाया जाता है, गलत है। यह आरबीसी में पाया जाता है। यह कुछ रोगों के प्रति प्रतिरक्षा प्रदान करता है, यह भी गलत है। यह रक्त में ऑक्सीजन का वाहक है, यह सही है। आंसर हो जाएगा डी, केवल एक एवं चार जो है वो सत्य है। हाइड्रा के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। इसमें परिसंचरण तंत्र नहीं पाया जाता, यह सही है, पाया नहीं पाया जाता है। भोजन एवं ऑक्सीजन की पूर्ति जल द्वारा होती है, यह भी सही है। इसे परिसंचरण हेतु रक्त के समान तरल की आवश्यकता नहीं होती है, यह भी सही है। आंसर जो हो जाएगा डी, उपयुक्त में से कोई भी कथन जो है वो नहीं है असत्य, सभी सत्य है। पादपों में जल एवं पोषक तत्वों का परिवहन होता है और इसका सही आंसर हो जाएगा किससे, जाइलम के द्वारा होता है। सही मिलान कीजिए, आइए देखते हैं। रंध्र जो है बाष्पोत्सर्जन, जाइलम जल का परिवहन, मूल रोम जल का अवशोषण, फ्लोएम भोजन का परिवहन। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, दो चार एक तीन। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। कायिक प्रबंधन गुलाब में, मुकुलन जो है वो हाइड्रा में, खंडन जो है स्पाइरोगायरा में, बीजाणु निर्माण मांस में। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। पत्थरचट्टा ब्रायोफिलम में खंडन प्रकार का अलैंगिक जनन होता है, तो ये जो है वो गलत है। ब्रायोफिलम की प्रत्येक कलिका मुकुल नए पादप को जन्म दे सकती है, बिल्कुल सही। कुछ पादपों की जड़ें भी नए पादपों को जन्म दे सकती है, ये भी सही है। तो आंसर हो जाएगा केवल दो एवं तीन सही है। एक दिन कहा जाता है तो एक सूर्योदय से अगले सूर्योदय के बीच के समय को कहा जाता है एक दिन।
कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चयन कीजिए। सभी घड़ियां में आवर्ती गति का उपयोग किया जाता है, बिल्कुल सही। सरल लोलक भी आवर्ती गति का उदाहरण है, ये भी सही। सही आंसर हो जाएगा सी, एक और दो दोनों सही है। कोई कार 40 किलोमीटर पर घंटे की चाल से 15 मिनट चलती है, इसके पश्चात 60 किलोमीटर पर घंटे की चाल से 15 मिनट चलती है। कार द्वारा तय की गई कुल दूरी जो है वो क्या हो जाएगा? तो दूरी बराबर चाल गुना समय, डी बराबर जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा 40 और गुना कितना है जीरो दशमलव दो पाँच होगा। क्यों हम किए हैं? क्योंकि 25 मिनट है, यहाँ घंटा को मतलब पंद्रह चौ साठ है, जीरो पॉइंट पच्चीस के, तो एक घंटे बाद तो ये हो गया कितना 10 किलोमीटर। और दूसरी बार में अगर हम निकालेंगे डी टू तो वो कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा दूरी जो है वो कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा साठ गुना जीरो दशमलव दो पाँच, यानी हो जाएगा पंद्रह किलोमीटर। डी वन और डी टू जोड़ दीजिए, दस प्लस पंद्रह कितना हो जाएगा पच्चीस किलोमीटर। आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। जीरो पॉइंट टू फाइव यानी वन बाई फोर हावर्स लिए हैं, पंद्रह मिनट के बराबर को लिखे हैं। किसी तार में उत्पन्न ऊष्मा का परिमाण निर्भर करता है, इसका जो आंसर हो जाएगा तार के पदार्थ या धातु जिससे यह बना है, तार की लंबाई पर, तार की मोटाई पर, ये तीनों पर, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तीनों पे। निम्न में से किसमें पारे के बाष्प का प्रयोग होता है? सही आंसर जो हो जाएगा वो प्रदीप्त नलिका और सी एफ एल में, एल ई डी में नहीं होता है, तो आंसर हो जाएगा सी। विद्युत धारा का प्रवाह समाप्त होने पर कुंडली का चुंबक क्या होता है? आंसर हो जाएगा ए, समाप्त हो जाता है। विद्युत धारा का प्रवाह समाप्त होने पर कुंडली का चुंबक समाप्त हो जाता है। जब किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो कौन से कथन सत्य होता है? तो आइए देखते हैं। वह चुंबक के भांति व्यवहार करने लगता है, सही है। इसमें विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव कहते हैं, ये भी सही है। विद्युत धारा का प्रयोग चुंबकों के निर्माण में किया जाता है, ये भी सही है। तो आंसर हो जाएगा डी, एक, दो और तीन। कथन एवं कारण का प्रश्न है। अवतल लेंस को अपसारी लेंस भी कहा जाता है, ये बिल्कुल सत्य है। ये आपतित प्रकाश की किरणों के अंदर की ओर मोड़ देता है, ये गलत है। आंसर हो जाएगा सी, ये तो सही है परंतु आर जो है वो गलत है। निम्नलिखित में से कितने कथन जो है वो असत्य है? कितने कथन जो है वो असत्य है? इसका आंसर जो हो जाएगा बी, केवल दो कथन जो है वो असत्य है। पर्दे पर बनने वाले प्रतिबिंब का वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं। समतल दर्पण द्वारा बने मोमबत्ती के लौ के प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। इस प्रकार के प्रतिबिंब को आभासी प्रतिबिंब कहते हैं। और अवतल लेंस द्वारा बने प्रतिबिंब सदैव आभासी, सीधे तथा बिंब के साइज से छोटे होते हैं। प्रतिबिंब हमेशा वस्तु से छोटे, सीधे और आभासी होते हैं। उत्तल दर्पण में हमेशा आभासी काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। उत्तल दर्पण अधिक क्षेत्र के दृश्य को प्रतिबिंब बना सकते हैं, अतः ये चालकों के पीछे के अपेक्षाकृत अधिक क्षेत्र के वाहनों को देखने में सहायता करते हैं, यानी साइड मिरर किसे, उत्तल दर्पण को।
राम अपने प्रतिबिंब को समतल दर्पण में देख रहा है। दर्पण तथा उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी छः मीटर है। यदि वह दर्पण की ओर दो मीटर चलता है तो राम तथा प्रतिबिंब के बीच की दूरी क्या होगी? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आठ मीटर हो जाएगा। निम्न युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो आइए देखते हैं कौन सा सुमेलित नहीं है। तो समतल दर्पण सीधा तथा बीम के साइज से छोटा प्रतिबिंब गलत है, बीम के साइज के बराबर बनाता है, तो ये जो सुमेलित नहीं है। बाकी तो ये तीनों सुमेलित है। अपंक या स्लज होता है और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, एकत्रित किया गया ठोस मल। खाद तथा उर्वरक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और बताएं कि कौन सा सतह है। उर्वरक से मिट्टी का ह्यूमस प्राप्त होती है, ये गलत है। खाद में उर्वरक की तुलना में पादप पोषक अधिक होते हैं, ये गलत है। आंसर हो जाएगा डी, ना तो एक और ना तो दो सही है। निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? तो नींबू कहकर जीवाणु, गेहूं का रस कवक, भिंडी के पीत वायरस, इसका जो आंसर हो जाएगा कोई नहीं, सुमेलित नहीं, सभी जो है वो सुमेलित है। तो आंसर जो हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि यहाँ पर नहीं कह रहा है। निम्नलिखित में कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, इसमें से बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं। तो खसरा जीवाणु ये जो है वह सुमेलित नहीं है। खसरा जो है किससे होता है? तो वो वायरस से होता है। बाकी मलेरिया प्रोटोजोआ से, हेपेटाइटिस से, वायरस से, टाइफाइड जीवाणु से ये सुमेलित है। निम्न में कौन प्रतिजैविक एंटीबायोटिक नहीं है? इनमें से एंटीबायोटिक जो है वो नहीं है, तो आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, एरिथ्रोमाइसिन, ये सभी जो है वो क्या है? तो ये सभी जो है एंटीबायोटिक है, प्रतिजैविक है। वैक्सीन टीका किस प्रकार की प्रतिरक्षा प्रदान करती है? आंसर हो जाएगा बी, उसी प्रकार के निष्क्रिय सूक्ष्मजीव को शरीर में प्रविष्ट कराकर। जब रोग कारक सूक्ष्मजीव हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं तो उनसे लड़ने के लिए हमारा शरीर प्रतिरक्षी उत्पन्न करता है। शरीर को यह भी स्मरण रहता है कि वह वही सूक्ष्मजीव अगर हमारे शरीर में पुनः प्रवेश करता है तो उसे किस प्रकार लड़ा जाए। अतः यदि मृत अथवा निष्क्रिय सूक्ष्म जीवों को स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में प्रविष्ट कराया जाए तो शरीर की कोशिकाएं उसी के अनुसार लड़ने के लिए प्रतिरक्षा उत्पन्न करके रोग कारक को नष्ट कर देती है। यह प्रतिरक्षा हमारे शरीर में सदा के लिए बनी रहती है तथा रोग कारक सूक्ष्मजीव से हमारी सदा के लिए सुरक्षा होती है। इस प्रकार के टीका वैक्सीन कार्य करता है। हैजा, क्षय, चेचक तथा हेपेटाइटिस जैसी अनेक बीमारियों को वैक्सीन के द्वारा रोका जा सकता है। अगला है निम्नलिखित में कौन खाद्य परिरक्षक नहीं है, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सोडियम बाइकार्बोनेट। कौन सा? Sodium bicarbonate. निम्नलिखित को सही सुमेलित कीजिए। कोलतार जो है वो क्या है? नेफ्थलीन की गोलियां। प्राकृतिक गैस जो है वो स्वच्छतम ईंधन। कोक की बात करते हैं तो कार्बन का लगभग शुद्ध रूप। पेट्रोलियम जो है वो प्राकृतिक ईंधन है। तो आंसर हो जाएगा कौन सा? तो ये हो जाएगा कौन सा? सी हो जाएगा।
अगला है, आजकल प्रयोग में लाई जाने वाले माचिस की तिली के सिरे पर लगा होता है, क्या लगा होता है? इसका आंसर हो जाएगा ए, पोटेशियम क्लोरेंट। क्या होता है? Potassium chlorate. माचिस का इतिहास बहुत पुराना है। पाँच हजार से अधिक वर्ष पूर्व प्राचीन मिस्र में गंधक में डुबोए गए चीड़ की लकड़ी के छोटे टुकड़े को माचिस की तरह उपयोग किए जाते थे। अगला है, कार्बन डाइऑक्साइड के विषय में असत्य कथन को चुनिए। असत्य कथन को चुनिए तो उच्च दाब पर गैस के रूप में सिलेंडर में भरी जाती है, ये जो है वह सत्य है। यह अति उत्तम अग्निशामक है, बिल्कुल सही है। यह ऑक्सीजन से भारी होता है, ये भी सही है। सोडियम बाइकार्बोनेट से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है जो आग बुझा देती है, ये भी सही है। तो आंसर हो जाएगा बी। निम्नलिखित ईंधनों को ऊष्मीय मान के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करें, तो ये हो जाएगा कौन सा? तो सबसे ज़्यादा जो होगा वो क्या है, पहले कोयला होगा, उसके बाद क्या होगा, पेट्रोल होगा, उसके बाद मेथेन होगा, उसके बाद होगा एलपीजी। यानी ये जो है वो बढ़ते क्रम में है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। निम्नलिखित का सही सुमेलित कीजिए। ईंधन का अपूर्ण दहन जो है कार्बन मोनोऑक्साइड, वैश्विक तापमान जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड, कोयला एवं डीजल का दहन जो है वो सल्फर डाइऑक्साइड, अम्ल वर्षा सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड। सही जवाब जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। गगन शक्ति 2024 अभ्यास हाल ही में भारतीय वायुसेना द्वारा किस स्थान पर आयोजित किया गया? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पोखरण में। समाचारों में उल्लेखित स्टार गेट क्या है? स्टार गेट, और इसका सही आंसर हो जाएगा option C AI super computer है स्टार गेट। पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई करने वाले एकमात्र भारतीय भारोत्तोलक कौन बन गए? इसका आंसर हो जाएगा ए मीराबाई चानू। कौन है? मीराबाई चानू। भारतीय तटरक्षक जहाज का क्या नाम है जो हाल ही में आसियान देशों में अपनी विदेशी तैनाती के हिस्से के रूप में वियतनाम में बंदरगाह पर पहुंचा था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी समुद्र पहरेदार। महत्वपूर्ण और उभरती और प्रौद्योगिकियों पर पहल आईसीईटी के संबंध में कथनों पर विचार कीजिए। ऊपर दिए गए कथनों में कितने कथन जो है वो सही है? तो इसमें आंसर हो जाएगा केवल एक कथन सही है। कथन एक सही है। यूनाइटेड स्टेट्स जो है India initiative on critical and emerging technology, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, क्वांटम कंप्यूटिंग, सेमीकंडक्टर और वायरलेस दूरसंचार सहित प्रौद्योगिकी के विकासशील क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत द्वारा स्थापित एक सहयोगी ढांचा है। तो पहला जो है सही है, केवल एक सही है। State of the global climate report एक वार्षिक प्रकाशन है जो जलवायु परिवर्तन संकेतों पर नजर रखता है। इस रिपोर्ट को प्रकाशित करने के लिए निम्नलिखित में कौन सा संगठन जिम्मेदार है? आंसर हो जाएगा ए विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ। मुख्य चुनाव आयुक्त के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और ऊपर में बताइए कि कितने कथन सही है। तो आंसर जो हो जाएगा वो सतासी का ए हो जाएगा, केवल एक सही है, वो है मुख्य चुनाव आयुक्त को पद से हटाया जाना सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान प्रक्रिया के माध्यम से किया जा सकता है, यह जो है सही है।
चुनाव के दौरान चुनाव आयोग की विशेष शक्तियों के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यह सिविल सेवकों और पुलिस को स्थानांतरित कर सकता है। राष्ट्रीय समुद्री दिवस 2024 का विषय क्या है? आंसर हो जाएगा ए, भविष्य का मार्ग प्रशस्त करना, सुरक्षा पहले। हाल ही में खबरों में रही सन्नति बुद्धिस्ट साइट किस राज्य में स्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कर्नाटक में। मियामी ओपन 2024 का पुरुष युगल खिताब किस जोड़ी ने जीता? आंसर हो जाएगा ए, मैट एबडेन रोहन बोपन्ना ने। मैट एबडेन रोहन बोपन्ना ने। कांगो की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जुडिथ सुमिनवा तुलुका को। जुडिथ सुमिनवा तुलुका को। विश्व बैंक समूह द्वारा आर्थिक सलाहकार पैनल के सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राकेश मोहन को। ऑपरेशन संकल्प जो हाल ही में खबरों में था किससे संबंधित है? आंसर हो जाएगा ए, समुद्री सुरक्षा से संबंधित है। किस देश ने ओसर्क में यूराल नदी के बाढ़ के कारण ओरेनबर्ग क्षेत्र में संघीय आपातकाल घोषित किया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रूस। स्वच्छ ऊर्जा परिवर्तन कार्यक्रम जो हाल ही में समाचारों में देखा गया निम्नलिखित में किस संगठन की एक पहल है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी ऊर्जा एजेंसी का। पीएम सुमन योजना के बारे में कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है? तो आंसर हो जाएगा यह महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की एक पहल है, यह सही नहीं है। प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व आश्वासन सुमन शून्य रोकथाम योग्य हेतु मातृ एवं नवजात मृत्यु के लिए एक पहल है। यह एक मातृत्व लाभ कार्यक्रम है जो गर्भवती महिलाओं को और नवजात शिशुओं को सस्ती स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करता है। इसे 2019 में केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है, न कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा। भोजशाला परिसर जो कभी-कभी समाचारों में देखा जाता है स्थित है और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश में। प्रत्युष टेलीस्कोप के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए सही कथन कौन सा है। तो यह एक रेडियो टेलीस्कोप है जिसे पहले तारों और आकाशगंगाओं से संकेतों को पता लगाने के लिए चंद्रमा के सुदूर भाग पर स्थापित किया जाएगा, बिल्कुल सही। इसे रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट और भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा विकसित किया गया है, ये भी सही। आंसर हो जाएगा सी, एक और दो दोनों सही है। हाल ही में खबरों में आई आईबीसी की साइट पड़ता बेट निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? पड़ता बेट, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, गुजरात में है। ये था एडुटेरिया बुक में दिया हुआ NCERT Aadhar Series जो कक्षा छः से नौ था और आज के प्रैक्टिस सेट विज्ञान विषय पर आधारित था। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।